आप सभी का icon tutorials में welcome हैं मुझे icon के तरफ से एक project मिला है wordpad के बारे में पढ़ाने के लिए तो friends मेरा नाम अब्दुल समध है और हम लोग शुरू करने वाले हैं कि wordpad होता है wordpad बेसिकली एक software है जिसका use हम लोग text को edit format और modify करने के लिए करते हैं as per our requirements तो friends शुरू करते हैं कि इसको start कैसे किया जाए एक इसको start करने का way यह है कि हम लोग स्टार्ट प्रोग्राम में जाएंगे और वहां पर wordpad option आएगा इसका एक alternative way यह है कि हम लोग यहां पर window key plus R यह दोनों प्रेस करेंगे साथ में तो एक run dialogue box खोलेगा उसके बाद हम लोग यहां पर wordpad जैसे क्लिक करेंगे और इसके बाद enter करेंगे तो wordpad application जो है वह open हो जाएगा अब friends यहां पर हम जैसे कोई text input किये जैसे की icon institute अब हम लोग इसको इस text को bold करना है इसका font change करना है तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे इसको right click करके select कर लेंगे और इसके बाद यहां पर जैसे की यहां पर हम लोग एक और वह जैसे की की यहां पर हम लोग एक्स टू लिखे तो ये तो नॉर्माली टू जो दोनों है एक सेम लेबल पर है और हम लोगों आगर इसको फॉरमिला बनाना है तो क्या करेंगे कि यहां पर एक आप्शन है सबस्क्रेप्ट रखिण करेंगे तो यह जो फॉर यह इस पर क्लिक करेंगे तो जो इसके अबब लैंक पर आ जाए की है तो यह को सब्सक्राइब नहीं हो चाहिए मैं इसलिक सब्सक्राइब हम लोगों के जैसे ग्रेसा है यह एक कि नहीं आ नोग जाती है कि मैं है दॉसके हर। तो स्लेट करके Alt, Shift और greater than यह तीनों एक साथ press करेंगे तो इसका size बहुत है, तो इसका size बहुत हो जाएगा, और अगर less than बहुत करेंगे, तो इसका size बहुत हो decrease हो जाएगा कि इसने कि देता है कि हम लोगत कैंड कैसे लगाए ऐसे कि आम लोग को नंबर इंग करना है इस पर हम लुक क्वन क्लिक करेंगे तो ये विलेट का फॉर्मेट अगया उस पे हम अधिक करेंगे जो भी अब जैसे इंटर करेंगे तो यह जो बुलेट है वह एक और नीचे भी नीचे में भी बन जाएगा और अगर हम लोग चाहते हैं कि यह बुलेट नहीं रहे उसके जगार पर नंबरिंग आ जाए तो यह हम लोग यहां पर नंबरिंग पर क्लिक कर लेंगे तो अब 1,2 जैसे हम लोग इंटर करेंगे तो यह 1,2 ऐसे ऐसे आने लेगा और वही अगर हम चाहते हैं कि यह अल्फाबेट आ जाए तो उसके लिए हम लोग सिंपली अगर आप लोगों को मेरी टीचिंग पसंद आई हो तो इसलिए इस वीडियो